हेलो स्टूडेंट, कैसे हो आप? स्वागत है एक बार फिर से मेरे YouTube channel Arvind maths and grammar में। तो फ्रेंड, आज मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन उठाया हूँ रेखा गणित से। चैप्टर का नाम है रेखाएँ और कोण। वैसे तो ये Class 9th का सवाल है, लेकिन आप क्लास 8 में हैं, सेवन्थ में हैं, टेंथ में हैं, तो आप इसको समझ सकते हैं। तो स्टूडेंट, इसको समझने से पहले आपको मालूम होना चाहिए कि जब दो समांतर रेखा को एक तिर्यक रेखा, एक तिर्यक रेखा क्या करता है, प्रतिच्छेद करता है, तो उसको जो कोण बनते हैं, आठ कोण बनते हैं, उसका संबंध आपको जानना चाहिए। इसके पहले वीडियो में बनाया हूँ डिटेल, उनका संबंध क्या होता है। जब आप जानेंगे तब इस क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। तो यहाँ पर देखेंगे क्वेश्चन क्या है, सम्मुख आकृति से ए का मान ज्ञात कीजिए। तो देखेंगे ए जो है सी पर बना है, सी बिंदु पर, आधा इधर आधा इधर है। तो आप सबसे पहले इसमें लिखा क्या जाता है, दिया है। क्या लिखा जाता है, हल लिखेंगे। अगर इंग्लिश में लिखना चाहते हैं तो सोल्यूशन होता है। तो आपको दिया है, दिया होगा क्या बोला जाता है, गिवन। अगर आपको इंग्लिश में लिखना है तो क्या लिखेंगे, G I V E N, given. दिया क्या है, ये जो एंगल दिया उसको लिखिए। देखेंगे यहाँ पर सौ अंश दिया है चित्र में, तो इसको बी ए सी लिखेंगे। जहाँ पर कोण बना है उस अक्षर को बीच में रखा जाता है, चाहे सी ए बी लिखो या बी ए सी, लेकिन सी बी में देखेंगे सबसे पहले बी आता है, इसी नाते हम शुरू कर रहे हैं। कोण बी ए सी बराबर कितना दिया है, सौ अंश। और फिर देखिए क्या दिया है, यहाँ पर देखिए एक सौ बीस दिया है। एक सौ बीस को लिखने के लिए यहाँ पर सी ई एफ, ध्यान रहे कि ई बीच में होना चाहिए जहाँ पर कोण बना है शीर्ष। तो कोण सी ई एफ दे दिया है एक सौ बीस अंश, इतना आपको दिया है, ठीक है। अब आपको क्या लिखना है, ज्ञात करना है। क्या लिखना है, ज्ञात करना है, ठीक है। आपको मालूम क्या करना है, ए। तो यहाँ देखेंगे, अब मैं लिख दे रहा हूँ कोण ए, यहाँ पर जगह कम पड़ सकता है, मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ। आपको जो ज्ञात करना है कोण ए बराबर क्या होगा, तो कोण ए पे आपको देखना होगा। तो स्टूडेंट जगह कम है, मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ ज्ञात करना, यहाँ से मैं लिख दे रहा हूँ ज्ञात करना है। तो ज्ञात करना है, आपको दिया है कोण, यानी कि सम्मुख आकृति में ए का मान ज्ञात कीजिए। तो कोण ए क्या होगा, तो देखेंगे ए में आपका दो कोण बना है, एक इधर बना एक इधर बना, दोनों को जोड़ने से आपको कोण ए पूरा मालूम हो जाएगा। तो दोनों का जो आधा आधा कोण उसका नाम क्या है, देखेंगे यहाँ पर जो है बीच में होना चाहिए, इस कोण का लिखेंगे तो ए सी डी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, कोण ए सी डी, और प्लस दूसरे तरफ वाला कोण क्या है, यहाँ से लिख दीजिए डी सी ई, क्योंकि ये अक्षर बीच में होना चाहिए, कोण डी सी ई, यानी कि कोण ए ज्ञात करने के लिए दो कोण अगर मालूम हो गया, दोनों को जोड़ दीजिए तो कोण ए मालूम हो जाएगा। तो इसको ज्ञात करने का सिस्टम क्या है, तो यहाँ पर लिखा जाता है कि ये जो आपका रेखा है दोनों समांतर रेखा है। क्या है, समांतर रेखा। तो लिखेंगे ए बी तथा सी डी क्या है, समांतर रेखा है।
समांतर रेखाएं हैं, लिख दीजिए रेखाएं हैं, रेखाएं हैं। तो इस जिसमें क्या है, ए सी तिर्यक रेखा है कि जहां ए सी एक क्या है, तिर्यक रेखा है, एक तिर्यक रेखा, ट्रांसवर्सल रेखा बोला जाता है, ट्रांसवर्सल रेखा तिर्यक रेखा है। तो ऐसा है तो इसमें क्या होता है, कोण ए कोण सी जो आपका है, दोनों कोणों का योग जो अंतः कोण है दोनों का योग एक सौ अस्सी होता है। ये आपको बताया हूँ, जो समांतर रेखा तिर्यक रेखा का जो कोण बनता है उस रिलेशन से है। तो यहाँ पर देखेंगे बी ए सी कोण बी ए सी और धन कोण कौन सा वाला, इधर वाला बी ए सी, एक ए वाला हो गया, एक ये आपका सी का आधा, तो यानी कि इसको लिखने के लिए ए सी डी लिखेंगे। कोण ए सी डी दोनों का योग होना चाहिए एक सौ अस्सी अंश। ये आपका क्या होता है, सह अंतः कोण है। क्या है, सह अंतः कोण है। क्या है, सह अंतः कोण के नाते ऐसा कहा जा रहा है। तो इसमें आपको एक कोण मालूम है कौन, सौ वाला, यानी कि बी ए सी के जगह पे दिया है क्या, हम इसके जगह पे सौ लिख देंगे और धन कोण ए सी डी रहने देते हैं, ए सी डी बराबर एक सौ अस्सी अंश। अब पक्षांतर कर लेंगे, कोण ए सी डी बराबर एक सौ अस्सी में से इधर प्लस उस तरफ गया माइनस हो गया, तो बचेगा आपका क्या बचेगा, अस्सी अंश बचेगा। क्या बचेगा, अस्सी अंश। ए सी डी आपको मालूम हो गया, आधा मालूम हो गया, आधा आपको और ज्ञात करना है। तो इस दिन जगह कम पड़ रहा था, हमने यहाँ पर बढ़ा लिया है। तो यहाँ पर मैं एक लाइन और खींचता हूँ क्योंकि अभी आपको एक कोण ज्ञात करना है। हमने अस्सी ज्ञात कर लिया, इधर वाला इधर वाला भी ज्ञात करेंगे, इधर वाला भी आपका वही पुनः लिखेंगे। सी डी तथा ई एफ समांतर रेखाएं हैं, सी डी तथा ई एफ क्या है, समांतर रेखाएं। मैं शॉर्टकट में लिख दे रहा हूँ, समांतर रेखाएं हैं, एक बार लिखा हूँ शॉर्टकट में लिख दिया, समांतर रेखाएं हैं, ठीक है, हमने लिख दिया। जिस नाते दोनों कोणों का योग जो होगा सह अंतः कोण ए भी है, इधर वाला ए का आधा और एक सौ बीस, यानी कि इसमें कोण है डी सी ई, कोण डी सी ई और धन कोण एक सौ बीस वाला क्या हो जाएगा, सी ई एफ, कोण सी ई एफ, ये दोनों का योग होना चाहिए एक सौ अस्सी अंश। फिर ये किस नियम से कह रहे हैं, ये आपका सह अंतः कोण है, सह अंतः कोण के नाते कह रहे हैं, जिसको इंग्लिश में बोला जाता है को इंटीरियर एंगल बोला जाता है। अब इसमें से भी एक सौ बीस मालूम है तो सी ई एफ के जगह पे ये देखो तो लिख देंगे, ये आपको नहीं मालूम है, कोण डी सी ई नहीं मालूम है, लेकिन ये सी ई एफ मालूम है। इधर देखिए सौ एक सौ बीस अंश है और बराबर एक सौ अस्सी अंश लिख देंगे। अब फिर पक्षांतर करेंगे, कोण डी सी ई बराबर एक सौ अस्सी में से एक सौ बीस क्या करो, घटा दोगे, बच जाएगा साठ अंश हो गया, ठीक है। अब ये जो दो टुकड़ा था एक जगह पे, ये आधा इधर आधा इधर, हमको दोनों मालूम हो गया, तो लिख देंगे अतः कोण ए, कोण ए बराबर आप देखिए शुरू में लिखे थे यहाँ पर जो आपको ज्ञात करना तो कोण ए सी डी और धन कोण डी सी ई दोनों कोण जोड़ने से आपको कोण ए मालूम हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, थोड़ा सा नहीं दिख रहा है, हाँ आप देखिएगा इसे। तो अब देखेंगे ए सी डी आप ज्ञात किए हो, ए सी डी देखिए यहाँ पर अस्सी अंश इसके जगह पर रख दो और अभी भी ज्ञात किए डी सी ई साठ अंश, तो ये हो गया आठ छः चौदह मतलब एक सौ चालीस अंश। तो ये क्या हो गया कि एक सौ चालीस अंश आया दोनों मिला के, जो कोण ए अंश दिया है बीच में दोनों क्या आया एक सौ चालीस अंश हो गया आंसर। तो स्टूडेंट इसे मैं मार्कर ले लिया हूँ तो इस नाते जगह कम पड़ गया, अगली बार मैं इससे बढ़िया बेहतर वीडियो बनाऊंगा। तो अभी मैं इस पर कई क्वेश्चन बताऊंगा। तो अगला वीडियो प्राप्त करने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेंगे, बेल आइकन को जरूर दबाइए ताकि जैसे ही वीडियो आपके पास भेजूँ तुरंत आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो वॉच करने के लिए थैंक्स।